हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल की एक और नई वीडियो में। फिर से दोस्तों नई जॉब की इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ। recruitment है दोस्तों Tata Communications की तरफ से। ऐसा नहीं है कि ये recruitment कोई पहली बार निकली है। अक्टूबर मंथ में बहुत सारी recruitment है जो पोस्ट करी गई है इन्हीं की वेबसाइट पर और बहुत सारे लोग आवेदन कर चुके हैं। आप चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं। आप कभी भी आके देखेंगे तो जूनियर कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव की पोस्ट के लिए आपको वैकेंसी जो है वो दिख जाएगा। अलग अलग सिटीज़ में ये होती हैं, बस आपको देखना ये है कि आप अपनी सिटी के लिए आवेदन करिएगा। मेन मेन सिटीज़ में ये recruitment रहती है और उसी के बारे में जो है मैं इस वीडियो में आपको जानकारी देने वाला हूँ कि कैसे आपको recruitment देखनी है और कैसे आपको इसके लिए आवेदन करना है। फिलहाल वैकेंसीज़ कितनी है इसके बारे में नहीं बताया गया है और बताया भी नहीं जाएगा। आपको क्या काम करना है, अगर आप एलिजिबल हैं तो आपको अप्लाई करना है और फ्रेशर बिल्कुल एलिजिबल है। अगर आपका सिलेक्शन होता है तो अच्छी खासी आपको सैलरी भी मिलेगी। Tata Communication में अगर आप जो है वो काम करना चाहते हैं, कुछ सीखना चाहते हैं और आप जो है वो अच्छा खासा अर्न करना चाहते हैं तो ये बढ़िया मौका है। इसमें किसी भी तरह की आपको फ़ीस पे करने की ज़रूरत नहीं है। बस आपको उनकी वेबसाइट पर विजिट करना है, वहाँ पे जाके आपको आपकी एप्लीकेशन सबमिट कर देनी है। अभी वो काम कैसे करना है वो भी वीडियो के लास्ट में ज़रूर बताऊंगा। तो शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो को ध्यान से देखिए, कंप्लीट देखिए, ताकि आपको हर एक चीज़ हर एक डिटेल का पता चल जाए। सबसे पहले हम लोग जो हैं वो Tata Communication की ऑफिशियल वेबसाइट पर हैं। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और आप इसी वेबसाइट पर आ जाएंगे। यहाँ पे आने के बाद आप यहाँ पे डेट देख सकते हैं कि किस किस डेट को ये जॉब पोस्ट करी गई है। मैंने फ्रेशर्स के लिए recruitment ढूंढने के लिए एक काम करा है कि यहाँ पे जे आर टाइप करा है, इसका मतलब है जूनियर। तो यहाँ पे जे आर आप टाइप करके जैसे ही यहाँ पे जो है वो फिल्टर करेंगे तो आपको यहाँ पे जूनियर कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव की पोस्ट दिखेगी जो कि अलग-अलग डिपार्टमेंट में है। यहाँ पे प्रोविजनिंग एंड कॉन्फ़िगरेशन मैनेजमेंट में है, telecom network operations and maintenance में है, इसके अलावा सर्विस एश्योरेंस में है, प्रोग्राम मैनेजमेंट में है और हर एक पोस्ट के लिए अलग उन्होंने जो है वो चीज़ें मांगी हैं। बाकी आपने किसी भी डिसिप्लिन में ग्रेजुएशन कर रखी है, बी बी टेक कर रखी है, इवन अगर आप जो है डिप्लोमा वाले हैं तो भी आप अप्लाई करके देख सकते हैं अगर वहाँ पे ऑप्शन आता है तो। बाकी आप अपने रिज्यूम में जो है वो सारी चीज़ें लिख दीजिएगा। अभी दोस्तों इसमें से आप किसी भी पोस्ट के लिए आवेदन कर सकते हैं। फिलहाल चेन्नई और पुणे की आपको recruitment दिख रही है, लेकिन अगर आप नीचे यहाँ पे पेजेस हैं, अगर आप पेजेस करते जाएंगे तो आपको और भी जो है वो सिटीज़ मिलेगी जिसके लिए आप आवेदन कर सकते हैं। 10-15 दिन इससे ज़्यादा पुरानी जॉब के लिए आवेदन मत करिएगा। 10 या एक वीक पुरानी जॉब के लिए आप आवेदन कर सकते हैं। अभी यहाँ पे अहमदाबाद भी है, चेन्नई है, पुणे है और इसके अलावा आपको जो है हो सकता है आने वाले दिनों में मुंबई में recruitment मिल जाए, नोएडा में मिल जाए, तो आप ये खुद आके चेक करिएगा। और आप ज़रूरी नहीं है कि अगर आप ये वीडियो जो है वो अगर एक वीक के बाद भी देख रहे हैं तो भी आप जाके चेक करिएगा, आपको जूनियर कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव की पोस्ट के लिए वैकेंसी ज़रूर दिखेगा और अगर आप चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं। अब ये थी दोस्तों बात की आपको recruitment जो है वो कैसे देखनी है, आप जॉब डिस्क्रिप्शन रीड करके अप्लाई कैसे करना है। आप किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो आपको सिंपली इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों क्लिक कर देंगे उसके बाद जो है ये जॉब डिस्क्रिप्शन आपके सामने खुल जाएगा, आपको इसको रीड कर लेना है। आप चाहें तो ये सारा रीड कर सकते हैं। मेन चीज़ हम लोग रीड करते हैं कि यहाँ पे जो है वो किसी भी तरह का वर्क एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड नहीं है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो ग्रेजुएट हैं आप, किसी भी डिसिप्लिन में आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। ज़ीरो से लेकर दो साल तक का एक्सपीरियंस, यानी कि अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास ज़ीरो एक्सपीरियंस है, आप फ्रेशर हैं, आप तो भी अप्लाई कर सकते हैं। लोकेशन यहाँ पे बता दी गई है और कंपनी का नाम आपको पता है। प्रोविजनिंग एंड कॉन्फ़िगरेशन मैनेजमेंट पे ये रिक्रूटमेंट है। नीचे आएंगे तो जॉब सेगमेंट बताया गया है। अगर आपने बी बी टेक कर रखी है टेलीकम्युनिकेशन में, टेलीकॉम से रिलेटेड आपने कुछ किया हुआ है या आपके पास एक्सपीरियंस है, कस्टमर सर्विस से रिलेटेड आपके पास एक्सपीरियंस है, आप अप्लाई कर सकते हैं। मैनेजमेंट स्टूडेंट है आप तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। आपने एम बी ए पास कर लिया है तो भी आप अप्लाई जो है वो कर सकते हैं। तो ये दोस्तों तरीका है देखने का। बाकी हो सकता है यहाँ पे आपको जो है कोई और चीज़ें जॉब सेगमेंट में दिखे, तो इसका सीधा मतलब यही है कि आपने बी बी टेक कर रखी है या आपने किसी और डिसिप्लिन में ग्रेजुएशन कर रखा है, आप अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, जिस भी डिपार्टमेंट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, उसका नॉलेज, उसका जानकारी होना आपके लिए जो है वो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसके बाद ऑनलाइन असेसमेंट टेस्ट लिया जाता है और उसमें जो है इसी से रिलेटेड चीज़ें आपसे पूछी जाती हैं। बाकी दोस्तों यहाँ पे किसी भी तरह की एज लिमिट नहीं रखी गई है, आपकी एज कोई भी है आप अप्लाई कर सकते हैं। आप फ्रेशर हैं, बिल्कुल एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास किसी तरह का एक्सपीरियंस है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं और एज लिमिट कोई भी यहाँ पे नहीं दी गई है, आप बिना एज लिमिट के अप्लाई कर सकते हैं। आपकी एज तीस साल है, पैंतीस साल है, पच्चीस साल है, अठारह से ऊपर है, आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा सैलरी के बारे में यहाँ पे कुछ भी डिस्क्लोज नहीं करा गया है, ना ही यहाँ पे जो है वो सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में कुछ बताया गया है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो है वो आपका online test, online assessment test ही होगा, रिटन टेस्ट नहीं लिया जाएगा। अब दोस्तों आते हैं कि आपको अप्लाई कैसे करना है। अप्लाई करने के लिए आपको अप्लाई नाउ के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको दो ऑप्शंस दिखेंगे, आप चाहे तो सेकंड वाली ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं। जैसे दोस्तों क्लिक कर देंगे तो सिंपल फॉर्मेट आपके सामने जो है वो ओपन हो जाएगा, जिसमें आपसे जो है वो ईमेल एड्रेस और पासवर्ड मांगा जाएगा। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले ईमेल और पासवर्ड नहीं लगाना है, आपको नीचे जो है वो क्रिएट एन अकाउंट की ऑप्शन दिख रही है, आपको इसके ऊपर सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों क्लिक कर देंगे उसके बाद आप यहाँ पे आ जाएंगे और यहाँ पे आपको ईमेल लगाना है दो बार और उसके बाद आपको पासवर्ड खुद क्रिएट करना है दो बार। और पासवर्ड कैसा होना चाहिए यहाँ पे उसकी जानकारी दी गई है। इसमें सारी चीज़ें होनी चाहिए, अपर केस लेटर होने चाहिए, लोअर केस लेटर होने चाहिए, इसके अलावा स्पेशल करैक्टर इन्वॉल्व होने चाहिए और न्यूमेरिकल नंबर होने चाहिए। इन चारों का कॉम्बिनेशन बनाएंगे तो ही आपका पासवर्ड यहाँ पे आएगा, अदरवाइज यहाँ पे एरर आएगा।
तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा आपको फर्स्ट नेम बताना है, लास्ट नेम, यहाँ पे कंट्री बता दीजिएगा और यहाँ पे नीचे आ जाना है आपको। और यहाँ पे आप चाहें तो इनकी जैसे कोई नई जॉब पोस्ट होती है इनकी वेबसाइट पर तो उसका आपको जो है वो ईमेल के थ्रू बता दिया जाएगा। तो यहाँ पे टिक रहने दीजिएगा अगर आपकी मर्ज़ी है, अगर नहीं लेना चाहते हैं आप अपडेट तो यहाँ पे टिक हटा दीजिएगा। बाकी इसके अलावा आपको जैसे ही ये सारी चीज़ें आप कंप्लीट कर लेते हैं आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक कर देंगे आपका अकाउंट क्रिएट हो जाएगा, आप लॉगिन हो जाएंगे और उसके बाद आप अप्लाई कर पाएंगे। फिर नेक्स्ट टाइम जब आप अप्लाई करने जाएंगे तो आपको सीधा जो है वो साइन इन पे जाके साइन इन करना है और अप्लाई जो है वो कर देना है, फिर बार बार रजिस्ट्रेशन करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये जानकारी दोस्तों दी गई है उनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर, आप आवेदन करना चाहते हैं कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Tata Communication की तरफ से ये रिक्रूटमेंट है और यहाँ पे हमेशा रिक्रूटमेंट आती रहती है। और अगर आपके पास एक्सपीरियंस है, आपके पास दो साल का, तीन साल का, चार साल का एक्सपीरियंस है, फिर आप इनकी दूसरी जॉब्स के लिए भी आवेदन कर सकते हैं, जिसमें कि कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव है, इसके अलावा सीनियर कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव है, जिसमें दो से लेके छः साल तक का एक्सपीरियंस मांगा जाता है और वो रिक्रूटमेंट भी आपको दिख जाएंगी। तो यही था दोस्तों आज की इस वीडियो में। थैंक यू वेरी मच इस वीडियो को देखने के लिए और आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। वीडियो से रिलेटेड अगर आपके कुछ क्वेश्चंस हैं तो कमेंट सेक्शन में पूछिए। चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।